नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel SP study point पर। मैं सोनू आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस क्लास के अंतर्गत हम डिस्कस करेंगे bsc 1st semester botany का Objective Model Paper। ऐसे छात्र छात्राएं जो इस बार bsc 1st year में हैं और उनका फर्स्ट सेमेस्टर है, उन सभी के लिए मैं लेकर के आ गया हूं botany का modelpaper। ये modelpaper objective pattern का है, जिनका एग्ज़ाम OMR सीट पर होना है, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप MCQ प्रश्न, यानी कि हिंदी में कहते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। जिनके एग्ज़ाम में बहुविकल्पीय प्रश्न आने हैं उनके लिए modelpaper खासकर बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। दोस्तों, साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा, ये modelpaper जो मैंने तैयार किया है वो NEP के अकॉर्डिंग है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 में लागू हुई है। ऐसे छात्र छात्राएं जो इस बार फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, उनको कन्फ्यूज़न है कि उनकी यूनिवर्सिटी का पेपर किस पैटर्न पर होगा, यानी उनका पेपर पैटर्न क्या रहेगा, क्या उनका एग्ज़ाम रिटन पैटर्न पर होगा, लिखित परीक्षा कराई जाएगी या फिर ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर परीक्षा कराई जाएगी। तो मैं कुछ यूनिवर्सिटी के या कुछ विश्वविद्यालय का नाम बताने का प्रयास करूंगा जहां पर इस बार ऑब्जेक्टिव पेपर होना है। पहली यूनिवर्सिटी है दोस्तों DDU यूनिवर्सिटी। अगर आप दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी से हैं तो आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर होनी है और रिटर्न दोनों मोड में होती है। 40 प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं ऑब्जेक्टिव के और बाकी 6 प्रश्न आते हैं लॉन्ग टाइप के। बात करूंगा दूसरी जो यूनिवर्सिटी है वो है कानपुर यूनिवर्सिटी। कानपुर यूनिवर्सिटी के जो भी छात्र छात्राएं हमसे जुड़े हुए हैं उनकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव मोड में कराई जाएगी, यानी कि उनकी परीक्षा बहुविकल्पीय प्रश्न के आधार पर OMR सीट पर कराई जाएगी। साथ ही साथ अगर आप आगरा यूनिवर्सिटी से हैं तो आगरा यूनिवर्सिटी का भी पेपर पैटर्न ऑब्जेक्टिव रहेगा। अगर आप वीर बहादुर पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से हैं तो भी आपका पेपर ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर कराया जाएगा। अगर आपको अपनी यूनिवर्सिटी को लेकर के कोई भी कंफ्यूजन है, अगर आपको पेपर पैटर्न नहीं पता चल पा रहा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी यूनिवर्सिटी का नाम लिखें, आपके एग्ज़ाम पैटर्न और पेपर पैटर्न के बारे में बताने का मैं प्रयास करूंगा। चलिए दोस्तों, क्लास को स्टार्ट करते हैं। नई शिक्षा नीति के तहत जो आपकी फर्स्ट सेमेस्टर में botany है उसका नाम है microbiologyAndplantpathology, जिसका सिलेबस भी डिस्कशन कर दिया है, थ्योरी की क्लास भी जो है संचालित हो रही है, लेकिन ऑब्जेक्टिव की क्लास नहीं चल रही थी। इस बार आपको ऑब्जेक्टिव की तैयारी बहुत ही अच्छे ढंग से कराने का मैं प्रयास कर रहा हूँ। ठीक है, चलिए तो botany हम लोग सॉल्व करेंगे। समय आपको 2 घंटे का मिलेगा आपको इस प्रश्न को हल करने के लिए, और 100 प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं, एक कंफ्यूजन और है, किसी किसी यूनिवर्सिटी में दो घंटे का समय इस पेपर को हल करने के लिए मिलते हैं और किसी किसी यूनिवर्सिटी में डेढ़ घंटे का समय मिलता है। साथ ही साथ बात करें पूर्णांक की, कि इसका पूर्णांक जो होगा वो कितना रहेगा, तो पूर्णांक दोस्तों इसका पचहत्तर नंबर का ही रहेगा। हालांकि क्वेश्चन सौ पूछे जाएंगे, लेकिन आपको पचहत्तर प्रश्न हल करने होंगे। एक नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन रहने वाला है। जो 25 नंबर आपके होते हैं वो आंतरिक बाह्य मूल्यांकन से होते हैं, यानी पचहत्तर प्लस पच्चीस equal to hundred marks. Okay, आप समझ गए। चलिए अब पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सभी लोग आंसर करते रहेंगे जिनको इसका आंसर पता है। पहला प्रश्न है कि prokaryotic cell organisation is found in, prokaryotic कोशिका संरचना पाई जाती है किसमें? पहला ऑप्शन दिया गया है आपका साइनोफाइसी, ऑप्शन बी है क्लोरोफाइसी, ऑप्शन आपका सी दिया गया है फियोफाइसी और ऑप्शन डी दिया गया है जेंथोफाइसी। दोस्तों प्रोकैरियोटिक कोशिका संरचना में संरचना पाई जाती है वो किसमें पाई जाती है? वो साइनोफाइसी में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है दोस्तों? साइनोफाइसी। इसी प्रकार से आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसी प्रकार से लगभग लगभग चार modelpaper मैं आपको हंड्रेड क्वेश्चन का सॉल्व कराने वाला हूं। यूनिट बाय यूनिट भी आपको मिलेगा कि पहली यूनिट में जितने ऑब्जेक्टिव हैं उनको भी हल करा देंगे, सेकंड यूनिट, थर्ड यूनिट, इसी प्रकार से आठों यूनिट के। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर दो ध्यान देते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है the class of algae having only marine genera is, शैवाल का कौन सा वर्ग केवल समुद्री पौधों का है? ऑप्शन नंबर ए आपका दिया गया है रोडोफाइसी, ऑप्शन बी दिया गया है फियोफाइसी, ऑप्शन सी आपका है क्लोरोफाइसी और ऑप्शन डी दिया गया है जेंथोफाइसी। दोस्तों अगर हम बात करें शैवाल का कौन सा वर्ग केवल समुद्री पौधों का है, तो इसमें से रोडोफाइसी केवल केवल और केवल समुद्री पौधों का है। यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दो नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है कि the term of lichen was given by, lichen नाम किसके द्वारा दिया गया था? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है लीनियस। क्या लीनियस ने लाइकेन का नाम दिया था, या फिर अरिस्टोटल ने दिया था, या फिर एलेक्सोपोलस, या ऑप्शन नंबर डी दिया गया है थियोफ्रैक्टस ने दिया था। तो चलिए लाइकेन का नाम किसके द्वारा दिया गया था, कौन से वैज्ञानिक ने दिया था, जल्दी से आप बता दीजिए। तो लाइकेन का जो नाम है दोस्तों वो थियोफ्रैक्टस दिए थे। किसने दिया था? थियोफ्रैक्टस ने। ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। इसी टाइप के प्रश्न आपके एग्जाम में इस बार पूछे जाने हैं। क्वेश्चन नंबर चार पर ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर चार है which one of example marine lichens, समुद्री लाइकेन का उदाहरण इनमें से कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए आपका है दोस्तों लेकानोरा, ऑप्शन बी दिया गया है उस्निया स्पेसीज, ऑप्शन सी है रामालिन और ऑप्शन डी दिया गया है केलोप्लेका स्पेसीज। तो आपको बताना है कि समुद्री लाइकेन का उदाहरण इनमें से कौन सा है। तो समुद्री लाइकेन का जो उदाहरण दोस्तों वो है केलोप्लेका स्पेसीज। आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच है, the reverse food lemma laminarin and mannitol are found in. सुरक्षित खाद लेम लेमनेरिन और मनीटाल किसमें पाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है फियोफाइसी, ऑप्शन बी है आपका साइनोफाइसी, या फिर ये क्लोरोफाइसी में पाया जाता है, या फिर रोडोफाइसी में पाया जाता है। तो अगर बात करें सुरक्षित खाद लेमनेरिन और मनीटाल किसमें पाया जाता है, तो ये पाया जाता है दोस्तों फियोफाइसी में। किसमें पाया जाता है? फियोफाइसी में पाया जाता है। आपका यहाँ पर correct answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः है, दिया गया alginates are found in cell wall of. किसी कोशिका भित्ति में एल्जिनेट्स पाया जाता है, किसी कोशिका या किस कोशिका भित्ति में एल्जिनेट्स पाया जाता है? ऑप्शन आपका दिया गया है फियोफाइसी, रोडोफाइसी, ऑप्शन सी है साइनोफाइसी, ऑप्शन डी दिया गया है क्लोरोफाइसी। तो क्वेश्चन नंबर आप क्वेश्चन नंबर जो छः है दोस्तों उसका आंसर फियोफाइसी होगा, क्योंकि फियोफाइसी जो है वो एल्जिनेट्स पाया जाता है। फियोफाइसी में क्या पाया जाता है? एल्जिनेट्स। तो अगर बात करें किस कोशिका भित्ति, तो फियोफाइसी कोशिका भित्ति में क्या पाया जाता है? एल्जिनेट्स पाया जाता है। यहाँ पर आपका option number A correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सात है कि the thalli which is tubular without the septa nucleate and branch are multi nucleates and branch are. कौन थैलाई ट्यूबुलर पटविहीन मल्टी न्यूक्लिएट और शाखाओं वाला होता है? ऑप्शन दिया गया फिलामेंटस, ऑप्शन बी दिया गया दोस्तों हेट्रोटाइकस, ऑप्शन सी है आपका साइफनस और ऑप्शन डी दिया गया है पैरेन्काइमेटस। तो आपको बताना है इसमें से कौन सा सही आंसर रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर सात का कौन सा थैलाई ट्यूबुलर पटविहीन मल्टीन्यूक्लिएट और शाखा वाला होता है? क्वेश्चन नंबर सात, तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा साइफनस। साइफनस इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर आठ है, allicin is obtained from. Allicin किस शैवाल से प्राप्त होता है? आपका ऑप्शन नंबर ए दिया गया है गैसिलेरिया, ऑप्शन बी है दोस्तों जिलिडियम, ऑप्शन सी इसका दिया गया है काइंट्रस और ऑप्शन डी दिया गया है सारगैसम। तो अब बताना है जो एलिजिन है वो किस शैवाल से प्राप्त होता है। तो एलिजिन प्राप्त होता है दोस्तों सारगैसम शैवाल से। किससे प्राप्त होता है? सारगैसम शैवाल से प्राप्त होता है। ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ है आपका, presence of hydrogenases enzyme in some algae may be useful in. कुछ शैवालों में हाइड्रोजनेज एंजाइम की उपस्थिति किस कार्य के लिए उपयोगी होती है? क्या वो उपयोगी होती है सीवेज डिस्पोजल के लिए या बायो फर्टिलाइजर प्रोडक्शन के लिए या फिर एनर्जी प्रोडक्शन के लिए या एंटीबायोटिक प्रोडक्शन के लिए? दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, तो ध्यान रखिएगा कि जो कुछ सवाल अगर पूछा जाए क्वेश्चन में कि कुछ सवाल हाइड्रोजनेज एंजाइम की उपस्थिति किस कार्य की, किस कार्य के लिए उपयोगी है, तो वो उपयोगी है सीवेज डाइपोजल के लिए। किसके लिए? सीवेज डाइपोजल के लिए। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों, the example of fruticose lichens is. Fruticose lichens का उदाहरण है। ऑप्शन यहाँ दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए आपका दिया गया है पेल्टिजरा। क्या पेल्टिजरा जो है ये फ्रूटिकोज लाइकेन का उदाहरण है? या ऑप्शन बी दिया गया है कैलेडोनिया, या ऑप्शन सी पारमेलिया। क्या पारमेलिया जो है दोस्तों ये फ्रूटिकोज लाइकेंस का उदाहरण है, या फिर लेकानोरा, या फिर लेकानोरा जो है ये फ्रूटिकोज लाइकेंस का उदाहरण है। बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर दस, तो इसमें से जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा। क्या हो जाएगा? क्लेडोनिया। क्लेडोनिया जो है ये एक प्रकार का फ्रूटी लाइकेंस का उदाहरण है। आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर दस का। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है दोस्तों, in lichen the structure which help in attachment are. Lichens में कौन सी संरचना उसे अटैच करने में सहायता करती है? ऑप्शन आपका दिया गया, ऑप्शन नंबर ए दिया गया होल्ड फास्ट, या ऑप्शन बी है रिजॉइंट्स, ऑप्शन सी है बोथ ऑफ एबव या none of these. Question number ग्यारह बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पर पूछा गया है कि लाइकेन में कौन सी संरचना, लाइकेंस में कौन सी संरचना अटैचमेंट करने में सहायता करती है।
तो यह सहायता जो करती है वो रिजॉइंस करती है। क्या करती है दोस्तों? रिजॉइंस। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। 11 नंबर प्रश्न का जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी है और ऑप्शन बी का नाम है राई, राइजिन्स। राइजिन्स जो है वो क्या करती है? लाइकेंस को अटैचमेंट करने में सहायता देती है। क्वेश्चन नंबर 12 चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 12 है isidia, isidia are found in, isidia किसमें पाया जाता है? ऑप्शन दिया गया है वायरस, बैक्टीरिया, फंगी या लाइकेंस में। इसीडिया किसमें पाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर इसीडिया पूछा जाए तो ये लाइकेंस में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? Lichens. Isidia are found in lichens. इसी प्रकार से आपका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 है, in lichen the fungal components is, lichens में फंगल कंपोनेंट्स हैं। ऑप्शन आपका दिया गया है आइट्रोट्रॉपिक, ऑप्शन बी है सेप्रोफिटिक, ऑप्शन सी दिया गया है सहजीवी यानी सिम्बायोटिक, ऑप्शन डी नंबर है यहाँ पर है पैरास्टेटिक यानी कि पैराजीवी। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि लाइकेन में फंगल कंपोनेंट जो होते हैं, लाइकेन में जो फंगल कंपोनेंट होते हैं वो क्या होते हैं? सिम्बायोटिक होते हैं यानी सहजीवी होते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा। दोस्तों आज के इस modelpaper में जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ ये modelpaper आपका इसी टाइप के प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे। प्रीवियस ईयर का question paper जिनको अभी नहीं मिला है वो लोग चैनल पर जाएं और प्लेलिस्ट में जाएं। प्लेलिस्ट में जब आप जाएंगे तो आपको मिल जाएगा question paper. आप चले जाइए जूलॉजी के प्लेलिस्ट में या फिर botany की, उसमें जितने भी Objective paper हैं उनको मैंने सॉल्व करा दिया है, तो आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 14 ध्यान दीजिए, यहाँ पर है the association of fungus with algae in lichen is, lichen में फंगस का संबंध शैवाल से क्या है? ऑप्शन ए दिया गया नॉन स्पेसिफिक, नॉन स्पेसिफिक के रूप में या स्पेसिफिक के रूप में, या फिर स्पेसिफिक फॉर एल्गी या फिर specific for fungi. Question number 14 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सभी लोग इसका जवाब करिएगा कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स में सभी लोग लिख के जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर क्या रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर 14 का जो आंसर होगा वो हो जाएगा नॉन स्पेसिफिक। लाइकेन में फंगस का संबंध शैवाल से क्या है? नॉन स्पेसिफिक है, non specific. Option number A यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 15 है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 15 दिया गया है weathering of rock is in lichens brought about the lichens that are. कौन सा लाइकेन, कौन सा लाइकेन पत्थर की चट्टान का प्रारंभ में क्षय करता है? ऑप्शन ए दिया गया है दोस्तों फोलियोज, फ्रूटिकोज, या ऑप्शन सी दिया गया है लेप्रोज, या ऑप्शन डी दिया गया है क्रस्टोज। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा क्रस्टोज। क्रस्टोज जो है वो लाइकेंस पत्थर की चट्टान का प्रारंभ में क्या करता है, शरण करता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सोलह है bryophytes generally grow in the damp place because. Bryophytes प्राय नम स्थानों पर उगते हैं, क्योंकि जो ब्रायोफाइटस होते हैं ये हमेशा जहाँ नमी होती है या नम स्थान जो होते हैं वहाँ पर उगता है। क्यों? क्योंकि they are the hydropathic plants, ये जल वाले पौधे होते हैं, या फिर इनमें गमेटिजिया नहीं होता है जो इनको विकसित कर रहे होते हैं, भ्रूण की सुरक्षा कर रहे होते हैं, या फिर फैलेजिलेटस स्पर्म की आवश्यक रूप से तैरकर अंडे के पास पहुंचना होता है, या ऊपर से कोई नहीं, या नन ऑफ these. तो आप आंसर करेंगे सोलह नंबर प्रश्न का। तो सोलह नंबर प्रश्न का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फ्लैजिलेटस स्पर्म को आवश्यक रूप से तैरकर अंडे के पास पहुंचना होता है, इसीलिए ये नम यानी कि जो नमी वाले स्थान है वहीं पर उगते हैं। ब्रायोफाइटस प्राय नम स्थान पर क्यों उगते हैं? क्योंकि जो फ्लैजिलेटस हैं, स्पर्म है, जो फ्लैजिलेटस फ्लैजिलेटेड, हम आपको करिएगा फ्लैजिलेटेड है, फ्लैजिलेटेड स्पर्म को आवश्यक रूप से तैरकर अंडे के पास पहुंचना होता है, इसीलिए ब्रायोफाइटा जो है वो नम स्थानों पर उगते हैं। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह दिया गया है कि dichotomous branching occurs, dichotomous branching किसमें पाया जाता है? ऑप्शन ए दिया गया है लीवर वार्टस में, या फ्यूनेरिया में, या फिर आपका डायोप्लेटरिस में, या फिर दिया गया है पाइनस में। तो आप सबको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर सत्रह। इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा लिवर्टस में। लिवर्टस में क्या होता है, डाई जो डाइकाटमस ब्रांचिंग होती है वो किसमें पाई जाती है, लिवर्टस में पाई जाती है। आपका सही आंसर हो जाएगा option number A. Okay, question number अट्ठारह है which statement is not true about bryophyta. Bryophytes के लिए कौन सा कथन सत्य नहीं है? They are photosynthetic, यानी कि वह फोटोसिंथेटिक हैं। या ऑप्शन बी दिया गया है they spora germinate to pro to produce gametophyta.
यानी कि स्पोर अंकुरित होकर गेमेटोफाइटा उत्पन्न करते हैं, या फिर इनमें ट्रे ट्रिकडस और वेसल्स नहीं होते हैं, या ऑप्शन नंबर डी दिया गया है दोस्तों, the zygote divides by the meiosis, यानी कि जाइगोट मियोसिस द्वारा विभाजित होकर क्या करते हैं, स्पोरोफाइटा बनाते हैं। तो इनमें से बताना था ब्रायोफाइटा के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, यानी जो लिखा गया उनमें से कौन सा सही नहीं है। देखिए ध्यान रखिएगा, सत्य और असत्य कथन में बहुत क्लियरिटी आप देखिएगा कि क्या कह रहा है, पूछ रहा है सही नहीं है। और कभी-कभी क्या होता है, आप जल्दीबाजी में पढ़ेंगे ब्रायोफाइटा के लिए कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है, ध्यान नहीं आएगा और जो सही है उसी को आप कमेंट कर देंगे, यहाँ गलत चीज चूज करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 18 में जो गलत है वो ऑप्शन नंबर डी है, जाइटो और मियोसिस द्वारा मियोसिस द्वारा विभाजित होकर स्पोरोफाइटा बनाता है, ये नहीं बनाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है दोस्तों, which of the following character of Vaucheria is not present in Chlorophyceae. नीचे लिखे लक्षणों में उचेरिया का कौन सा लक्षण क्लोरोफाइसी में नहीं पाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया asexual reproduction by the zoospores, यानी कि जूस्पोर्स द्वारा अलैंगिक प्रजनन। ऑप्शन बी दिया गया है oogamous types of sexual reproduction, oogamous लैंगिक प्रजनन। ऑप्शन सी है फिलामेंटस स्ट्रक्चर ऑफ थैलस, यानी थैलस की फिलामेंट संरचना। ऑप्शन डी है oil of the reverse food material, सुरक्षित पदार्थ, सुरक्षित खाद्य पदार्थ तेल के रूप में। अब आपको बताना है नीचे लिखे लक्षण में उचेरिया का कौन सा लक्षण क्लोरोफाइसी में नहीं पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 20। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सुरक्षित खाद्य पदार्थ तेल के रूप में। ये क्या किया जाता है, ये लक्षण क्लोरोफाइसी में नहीं पाया जाता। आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, in Navicula the gametes which are. Navicula में युग्मक हैं, small are females, small are males, more active are males या मोर एक्टिव आर फीमेल्स. छोटे मादा होते हैं, छोटे नर होते हैं, या ज़्यादा क्रियाशील नर होते हैं या ज़्यादा क्रियाशील मादा होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 21 में ध्यान रखना है आपको, इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, ज़्यादा क्रियाशील नर होते हैं, मोर एक्टिव आर मेल्स. न्यूविकुला में जो युग्मक होते हैं वो ज़्यादा क्रियाशील क्या होते हैं, नर होते हैं। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 22 है, काराथैलस इस, काराथैलस होता है। ऑप्शन ए दिया गया आपका हेप्लाइड, ऑप्शन बी दिया गया है डिप्लाइड, ऑप्शन सी है ट्रेप्लाइड्स और ऑप्शन डी दिया गया आइडर हेप्लाइड और डिप्लाइड, या तो हेप्लाइड या तो फिर डिप्लाइड। तो क्वेश्चन नंबर 22 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों, हेप्लाइड। काला थैलस जो होता है वो क्या होता है, हेप्लाइड होता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, life cycle of कीलियोकीट is, कीलियोकीट्स का जीवन चक्र कैसा होता है, लाइफ साइकिल ऑफ कीलियोकीट। ठीक है, ऑप्शन ए दिया गया है दोस्तों आपका हेप्लाटिक टाइप्स, ऑप्शन बी दिया गया है डिप्लांटिक प्रकार यानी डिप्लांटिक टाइप्स, ऑप्शन सी है हेप्लोबायोटिक प्रकार, ऑप्शन डी है टाइफेसिक हेप्लोडिप्लोटिक प्रकार। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। तो किलियो कीट का जो जीवन चक्र होता है वो क्या होता है दोस्तों, ये होता है हिप्लांटिक प्रकार का होता है, हिप्लांटिक टाइप का होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 पर ध्यान देते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्न में से कौन सा सीनोबियल शैवाल है, which of the following is coenobial algae. Option A दिया गया है यूलोथ्रिकस, ऑप्शन बी है साई साइरोगायरा या क्लोडोफोरा या फिर हाइड्रो हाइड्रोडिक्टिकियान। क्वेश्चन नंबर 24, क्वेश्चन नंबर 24 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हाइड्रोडिक्टिकियान जो है वो साइनोबियल शैवाल है। ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 है दोस्तों, the term of algae was given by, शब्द एल्गी किसके द्वारा दिया गया था? ऑप्शन यहाँ पर ए दिया गया है लीनियस या एफ ई फ्रिस के द्वारा या एम ओ पी एंगर द्वारा या वीन या वान नील द्वारा। क्वेश्चन नंबर 25 जल्दी से बताइए, सभी लोग कमेंट करके बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर 25 नंबर। तो इसका एल्गी शब्द जो दिया था वो किसने दिया था? लीनियस ने दिया था। Option number A, option number A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, इन ब्रायोफाइटस, ब्रायोफाइटस में होता है। ऑप्शन ए दिया गया है, क्या दिया गया है? प्रभावी फेज स्पोरोफाइटा है जो पैरासिटिक होता है। ऑप्शन बी है प्रभावी फेज गैमेटोफाइटा है जो पैरासिटिक होता है। तो क्वेश्चन नंबर 26 इसका आंसर करेक्ट क्या हो जाएगा दोस्तों?
ना तो ए होगा और ना ही बी होगा, ये दोनों ऑप्शन नहीं होने हैं, क्योंकि ब्रायोफाइटस में क्या होता है, प्रभावी फेज स्पेरोफाइटा में जो पैराफाइटिक प्रभावी होता है बिल्कुल प्रभावी नहीं होता है। प्रभावी प्रभावी फेज में जो गैमेटोफाइटा है जो क्या होता है, पैरासिटिक होता है, ये पैरासिटिक भी नहीं होता है, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शन रॉन्ग हो जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं, वहाँ पर आपको बताते हैं। यहाँ पर है option number C, sporophytic phase छोटा है और गैमेटोफाइटा पर निर्भर करता है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा, ना कि ए और बी और फिर डी, ठीक है। अब डी ऑप्शन क्या कह रहा है, स्पेरोफिटिक फेज स्वतंत्र है और दीर्घकालिक होता है, तो ये ऑप्शन भी रॉन्ग हो जाता है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 27 ध्यान देंगे। The scales of thallus of Marchantia are, Marchantia thallus पर उपस्थित स्केल्स क्या हैं? ऑप्शन नंबर ए आपका है लिग्यूलेट, ऑप्शन बी दिया गया है एपेंडिकुलेट, ऑप्शन सी है आइदर लिगुलेट और एपेंडिकुलेट्स या बोथ लिगुलेट्स एंड एपेंडिकुलेट्स। दोस्तों मार्केसिया थैलस पर उपस्थित स्केल क्या है? तो मार्केसिया पर, मार्केसिया थैलस पर जो उपस्थित स्केल हैं वो है दोनों लिगुलेट और एंडिकुलेट्स, ठीक है। तो आपका ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 है दोस्तों, the thallus of Anthoceros is, Anthoceros thallus हैं। ऑप्शन ए दिया गया है आपका कि differentiated, differentiated in photosynthetic and storage region, यानी फोटोसिंथेटिक और स्टोरेज क्षेत्रों में विभक्त हैं। ऑप्शन बी है not differentiated in such region, किसी भी क्षेत्र में डिफरेंटेड नहीं है। ऑप्शन सी है आइदर फोटोसिंथेटिक और स्टोरेज रीजन आर प्रेजेंट, या तो फोटोसिंथेटिक या फिर स्टोरेज क्षेत्र उपस्थित होते हैं, या नन ऑफ एबव। तो क्वेश्चन नंबर 28 में आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 28 का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, किसी भी क्षेत्र में डिफरेंशिएटेड नहीं है। क्या है? Not differentiated in such regions, option B यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। थोड़ा सा अभी लैंग्वेज आपको टफ लग रहा होगा क्योंकि इसमें जो प्रश्न अभी आपको मिल रहे हैं वो प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं कहाँ से, एल्गी वाला जो टॉपिक्स है आपका, जो एल्गी का टॉपिक्स है सबसे ज़्यादा प्रश्न वहाँ से हैं। फिर आपको बैक्टीरिया से प्रश्न मिलेंगे, फिर आपको कहाँ से मिलेंगे दोस्तों, आपको लाइकेंस और ब्रायोफाइटस से मिलेंगे। तो अभी आप तीन टॉपिक्स पढ़ रहे हैं, इन तीन टॉपिक्स से ज़्यादातर प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो इनमें जो लैंग्वेज है वो थोड़ा सा टफ है। ओके, क्वेश्चन नंबर उनतीस, उनतीस नंबर प्रश्न है pseudo elaters without Thickening bands are found in pseudo elaters बिना थिकिंग बैंड्स के किसमें पाए जाते हैं? क्या वो रिस्किया में पाए जाते हैं या मार्केसिया में पाए जाते हैं या पोरेला में पाए जाते हैं या एंथोसेरस में पाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर उनतीस बहुत ही आसान सा प्रश्न है, सभी लोग मुझे लग रहा है इसका जवाब तो आप लोग दे ही पाएंगे। उनतीस नंबर प्रश्न, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा एंथोसेरस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, which algae is commonly use in space research? कौन सा शैवाल प्राय स्पेस रिसर्च के काम में लाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है पोरफायरा, या ऑप्शन बी दिया गया है सिनिडिमस, या ऑप्शन सी आपका दिया गया है क्लोरेला या जिलिडियम। तो क्वेश्चन नंबर तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C chlorella. Chlorella जो है वो क्या किया जाता है, स्पेस रिसर्च के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा आपका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि diatoms belongs to which class of algae? Diatom शैवाल के किस वर्ग से संबंधित है? ऑप्शन आपका ए दिया गया है क्लोरोफाइसी, ऑप्शन बी है क्राइसोफाइसी, ऑप्शन सी दिया गया है डाइनोफाइसी, ऑप्शन सी है बेसिलियो बेसिल वेसिलेरियोफाइसी। तो आपको ध्यान रखना है क्वेश्चन नंबर इकतीस, इकतीस नंबर प्रश्न को बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन एक बार रिपीट हो चुका है और आने की संभावना भी है। डायटम्स शैवाल के किस वर्ग से संबंधित है? डायटम जो शैवाल है, डायटम्स जो है वो शैवाल के किस वर्ग से संबंधित है? क्या वो क्लोरोफाइसी से संबंधित है या फिर डाइनोफाइसी से संबंधित है? तो ना तो ये क्लोरोफाइसी से है, ना ये क्रायोफाइसी से है, या फिर ना डायोफाइसिस, ये है बेसिलिरियोफाइसी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा इकतीस नंबर प्रश्न का। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, the algae which live endophytically in the corallites root of Cycas is. Cycas में कोरोलाइट जड़ों के अंदर कौन सा शैवाल रहता है? क्या ऑप्शन ए दिया गया है आसिलेटोरिया, या फिर साइटोनीमिया, या ऑप्शन सी दिया गया है एनाबीना, या ऑप्शन डी दिया गया है नॉन स्टॉक। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, इस प्रश्न का जो करेक्ट आंसर है मित्रों वो है option number C Anabaena. Cycas में कोरालाइट जल के अंदर कौन सा शैवाल रहता है? तो ये कौन सा शैवाल, एनाबीना जो है वो जड़ों के अंदर रहता है। ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर तैंतीस है, agar agar is obtained from, अंगार, ओ माफ करिएगा, अगार अगार प्राप्त होता है। ऑप्शन ए दिया गया है जेलिडियम से, या फिर क्लोरेला से, या फ्यूकस से, या लिमिने लिमिनेरिया से। ये सभी क्या हैं? ये सभी एक प्रकार के शैवाल हैं दोस्तों, ठीक है। ये कहाँ से प्राप्त होता है अगार जो है, और रिटर्न पैटर्न में पूछ लेता है write a short note on agar, ठीक है। मैंने अभी कल जो modelpaper दिया है उसमें मैंने ये क्वेश्चन आप लोग को दिया है, ठीक है। तो अगार प्राप्त होता है किससे? क्वेश्चन नंबर तैंतीस, तो ये प्राप्त होता है जेलिडियम से। किससे प्राप्त होता है? जेलिडियम से। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तैंतीस नंबर प्रश्न का। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, दिया गया है कि साइनोफाइसियन कोशिका में सी ओ टू स्थिरीकरण एंजाइम किसमें पाया जाता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड स्थिरीकरण किसमें पाया जाता है। ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है कि म्यूसिलेजिनस सीधा में, या फिर कोशिका मेम्ब्रेन में, या क्रोमोप्लाज्मम, या फिर प्लीहेड्रल बीज बॉडीज जो सेंट्रोप्लाज्म के निकट उपस्थित होता है। तो किसमें पाया जाता है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर चौंतीस, ये पाया जाता है क्रोमोप्लाज्म में। क्या पाया जाता है? क्लोरोप्लाज्म में पाया जाता है। ऑप्शन यहाँ पर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस दिया गया है, हाइड्रोडिक्टियान में दो युग्मक संयोजित होते हैं, वे क्या होते हैं? आइसोगेमेटस होते हैं या फिजियोलॉजिकली अनआइसोगेमेटस होते हैं, या दो विभिन्न गेमेटेंजिया के रूप में आते हैं, या दो विभिन्न स्टेन्स के दो सीनोबिया में आते हैं। दोस्तों इस प्रकार के प्रश्न का जो करेक्ट आंसर होगा, जब भी आपको हाइड्रोडिक्टियान में दो युग्मक संयोजित हों इस टाइप का प्रश्न पूछा जाए तो आपको ध्यान रखने योग्य बात यह है कि अगर आपको आइसोगैमेटस दिख जाए ऑप्शन में, अगर आपको आइसोगैमेटस दिख जाए तो उसी पर आप टिक करेंगे और करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर ए होगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि gemmae are the asexual reproduction bodies of, gemmae अलैंगिक संरचना है। ऑप्शन ए दिया गया है आपका फ्यूनेरिया का, ऑप्शन बी है फ्यूकस, ऑप्शन सी है दोस्तों मार्केसिया, और ऑप्शन डी दिया गया नन ऑफ the this या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस, जैमी अलैंगिक संरचना है तो ये क्या है? मार्केसिया। यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस दिया गया है, हेरो hetero systems, heterosystems are found in members of, heterosystems पाए जाते हैं। ऑप्शन दिया गया रेडोफाइसी में, या ऑप्शन सी है साइनोफाइसी, या क्लोरोफाइसी, या फिर जेंथेफाइसी। तो हेटेरोसिस्टम्स पाए जाते हैं। हेटेरोसिस्टम्स कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? ये साइनोफाइसी में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? साइनोफाइसी में पाए जाते हैं। आपका ऑप्शन जो हो जाएगा यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है दोस्तों, in Oedogonia the entospores always germinates. Oedogonia में एंटोस्पोर्स हमेशा अंकुरित हैं। ऑप्शन ए दिया गया है ऑन the उगोनिया, उगोनिया पर, ऑप्शन बी दिया गया है या ऑन the सफुलेटरी सेल पे, या ऑप्शन सी है ऑलवेज क्लोन ऑन उगोनियम, या free in the water. Question number अड़तीस बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, उगोनिया के निकट कहीं भी, ठीक है, anywhere close the oogonium, option number C the correct answer. Question number उनतालीस है, algae in which cap cell are found, शैवाल किस कैप कोशिका में पाया जाता है? ऑप्शन ए दिया गया है नास्टाक, ऑप्शन बी दिया गया उगोनियम, या ऑप्शन सी है पोलीसाइफोनिया, या ऑप्शन डी दिया गया कारा। तो उनतालीस नंबर प्रश्न को आप लोग ध्यान रखिएगा, इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी हो जाएगा उगोनिया। अगर पूछा जाए कि शैवाल जिसमें कैप कोशिका पाई जाती है वो कौन सा शैवाल है जिसमें कैप कोशिका पाई जाती है, तो वो कौन सा शैवाल है? उगोनियम। कौन सा? उगोनियम। आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बी सही हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी होगा उनतालीस नंबर का। ठीक है, चालीस नंबर प्रश्न को ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर चालीस है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चालीस है, the unishaped structure in Polysiphonia is. Polysiphonia में पाए जाने वाले घड़े के आकार की संरचना को क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया कॉपर्स कहा जाता है, या फिर पेरिकार्प कहा जाता है, या फिर आर्चीकार्प कहा जाता है, या फिर सिस्टोकार्प कहा जाता है। तो इसको क्या कहा जाता है दोस्तों? इसको कहा जाता है सिस्टोकार्प। जो पोलीसाइफोनिया में जो पाया जाने वाला घड़े के आकार की संरचना होता है उसको क्या कहा जाता है? सिस्टोकार्प कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिस्टोकार्प कहा जाता है। आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, सिस्टोकार्प्स। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, proteins rich algae is, protein प्रचुर शैवाल हैं। ऑप्शन ए दिया गया है दोस्तों आपका क्लेमाइडोमोनास, ऑप्शन बी दिया गया है साइटोनीमा, या ऑप्शन सी दिया गया है कास्मेरियम, या ऑप्शन डी है क्लोरेला। प्रोटीन प्रचुर शैवाल हैं, जो प्रोटीन प्रचुर मात्रा में किस शैवाल में पाई जाती है? क्वेश्चन नंबर इकतालीस, तो ये पाई जाता है क्लोरेला में। कहाँ पर? क्लोरेला। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर है कि रिक्सिया प्लूटेंस इस, रिस्किया प्लूटेंस इस, यानी रिस्किया प्लूटेंस है। ऑप्शन ए दिया गया है दोस्तों एक्वेटिक, ऑप्शन बी है टेरेस्ट्रियल, ऑप्शन सी दिया गया है इपीफाइटिक, और ऑप्शन आपका डी है स्पेरोफाइटिक। तो रिस्किया प्लूटेंस इनमें से कौन सा है आपको ये बताना है। ऑप्शन नंबर ए यानी एक्वेटिक जो है, एक्वेटिक रिस्किया प्लूटेंस जो है वो क्या है? इक्वेटिक, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है मार्केसिया इस, मार्केसिया इस दिया गया है। ऑप्शन ए दिया गया है कि उभयलिंगी स्त्री होता है या एकलिंगी स्त्री होता है या दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो जो मार्केसिया होता है दोस्तों वो क्या होता है? वो एक लिंग स्त्री होता है। क्या होता है? एक लिंगा स्त्री होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है दोस्तों, मार्केसिया का आर्गिनियोफोर, मार्केसिया का आर्गिनियोफोर दूसरे नाम से जाना जाता है जिसे क्या कहते हैं? फीमेल रिस्पेटिकल कहते हैं या कार्पोगोनियम कहते हैं या फिर कार्पोसेफलनम कहते हैं या फिर आर्चिगोनियम कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौवालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number A female receptacle होता है। ठीक है, फीमेल रिस्पेक्टिकल होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर रहने वाला है क्वेश्चन नंबर चौवालीस का। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, the term of Thallophyta was given by, Thallophyta शब्द किसके द्वारा दिया गया था? ऑप्शन ए दिया गया दोस्तों चैपमैन द्वारा, या स्मिथ के द्वारा, या फिर फ्रिस्चे के द्वारा, या इंडलाइकर के द्वारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इंडलाइकर ने थैलोफाइटा शब्द दिया था। यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर छियालीस है दोस्तों, the zoospores produce from the unilocular sporangia are.
यूनिलाकुलर स्पोरेजिया से उत्पन्न जो स्पोर्स होते हैं, ऑप्शन ए दिया गया है हेप्लाइड, डिप्लाइड या नन ऑफ these या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर जो छियालीस है दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छियालीस का। छियालीसवें प्रश्न का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, हेप्लाइड होगा। ठीक है, यूनिलाकुलर स्पोरेजिया से उत्पन्न जो जो स्पोर्स होते हैं वो क्या होते हैं, हेप्लाइड होते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है कि चाय का लाल किट रोग होता है, बैक्टीरिया में होता है, बैक्टीरिया से होता है, कवक से या शैवाल से या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, तो ये किसके द्वारा होता है? चाय का जो लाल किट रोग होता है वो शैवाल होता है, शैवाल के द्वारा। Option number C algae, algae इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, pyrenites are made up of. Pyrenites जो होते हैं वो बने होते हैं starch core surrounded by protein state, यानी कि स्टार्च कोर प्रोटीन सीथ से घिरा होता है। या ऑप्शन बी दिया गया protein core surrounded by the fatty sheath, protein core fatty sheath से घिरा होता है। ऑप्शन सी है protein centre and the starchy sheath, protein core और स्टार्च, यहाँ पर स्टार्च होना चाहिए दोस्तों, स्टार्च सीथ से घिरा होता है। या ऑप्शन सी दिया गया न्यूक्लिक एसिड को surrounded by the protein sheath. ठीक है, तो पायरीनाइट्स किसके बने होते हैं? तो आपको ध्यान रखना है जो पायरीनाइट्स बने होते हैं वो प्रोटीन कोर तथा स्टार्च सीथ के बने होते हैं। ऑप्शन यहाँ पर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, शैवाल जिसे मच्छर के लार्वा मर जाते हैं, वो कौन सा शैवाल है जिससे मच्छर के लार्वा मर जाते हैं? ऑप्शन ए है कारा शैवाल या स्पोरोगायरा, या ऑप्शन सी है एक्टोकापर्स या वालवाक्स। ठीक है, तो शैवाल इनमें से कौन सा ऐसा शैवाल है जिनसे मच्छर के लार्वा मर जाते हैं? उनचास नंबर प्रश्न, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा स्पाइरोगायरा। स्पाइरोगायरा जो होते हैं इनसे मच्छर के लार्वा मर जाते हैं। एक प्रकार के ऐसे शैवाल हैं स्पाइरोगायरा जिनसे मच्छर के लार्वा मर जाते हैं। आपका ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, deposit of fossil diatom are called, जीवाश्म डायटम्स को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं दोस्तों? ऑप्शन ए दिया गया है किसलगर या केराजेनिन या फिर रेजिन या ह्यूमस। ठीक है, तो जीवाश्म डायमीटर्स को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर पचास, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा पचास नंबर प्रश्न का हो जाएगा ऑप्शन ए किसलगर। जीवाश्म डायमीटर्स को क्या कहते हैं? किसलगर कहते हैं। आपका यहाँ पर option number A correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, आसी लेक्टोरिया में गैस वैक्यूलस बनते हैं जब प्रकाश तीव्र कम हो या प्रकाश तीव्र अधिक हो, लाइट इंटेंसिटी इज लो या लाइट इंटेंसिटी इज हाई या टेम्परेचर इज स्लो या ऑक्सीजन कंसंट्रेशन इज हाई या ऑक्सीजन सांद्रता अधिक हो। तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर 21 का, इक्यावन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। प्रकाश तीव्रता जब कम होगी तब क्या हो जाएगा, ऑक्सी लेक्टोरिया में गैस वैक्यूलस बनते हैं जब प्रकाश की तीव्रता कम होती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आज की इस क्लास के अंतर्गत हमने 50 प्रश्नों को चूज किया था। ये सभी प्रश्न ऐसे हैं जो 2022, 19 और 20 के अंतर्गत पूछे गए थे ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर। दोस्तों पहले जो आपका ओल्ड पैटर्न था तब तीन पेपर हुआ करता था प्रत्येक सब्जेक्ट का, तब भी कुछ यूनिवर्सिटी अपना पेपर क्या कराती थी, ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर कराती थी। तो उन्हीं ऑब्जेक्टिव पेपर को देखते हुए हमने वहाँ से प्रश्न चूज किया है जो एनईपी के अकॉर्डिंग इस बार आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। कल की क्लास में हम आपको प्रत्येक यूनिट के इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आएंगे, यूनिट बाय यूनिट, यानी यूनिट नंबर फर्स्ट जो आपका है माइक्रोस्कोपी, ठीक है, तो माइक्रोस्कोपी के जितने भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न होंगे उनको मैं सॉल्व कराने का प्रयास करूंगा, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्लास में जो जूलॉजी की जो क्लास होगी वो जूलॉजी का modelpaper लेकर के आऊँगा, जहां पर 100 प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप के मैं सॉल्व कराने वाला हूं। वहीं से लगभग लगभग वो modelpaper ऐसा modelpaper होगा जहां से ये मानकर चलिए कि आपके एग्जाम में 60 प्लस क्वेश्चन उसी modelpaper से मिलेंगे, ठीक है। क्योंकि वो modelpaper मैं इसलिए तैयार कर रहा हूं क्योंकि जो विभिन्न यूनिवर्सिटी हैं उनके प्रश्नों को इकट्ठा करके और एक नया modelpaper तैयार कर रहा हूं जो आपके एग्जाम में इस बार पूछा जाएगा। आज की ये क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ दोस्तों इसका Pdf आपको Teligram channel पर मिलेगा। Teligram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं या आप सर्च कर लीजिए SP study point. जैसे ही आप टेलीग्राम पर SP study point search करेंगे तो आपको हमारा चैनल दिखेगा जहां से आप ज्वाइन कर पाएंगे और आपको Pdf मिलेगा। बिल्कुल मुफ्त में क्लास होती है, कोई भी कास्ट आपको नहीं देना है, कोई भी फीस पे नहीं करनी है। बस आपको करना क्या है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करना है, वीडियो को लाइक कर देना है और जो भी हमारे साथ चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।